दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे गेहूं की तीन उन्नत किस्म के बारे में। जिन तीन किस्मों के बारे में मैं आज मैं जो जानकारी देने वाला हूं, बहुत ही बढ़िया और शानदार उत्पादन देने वाली बेस्ट वैरायटी हैं। एक बार अच्छे से देख लें कि इनमें कितने रोग लगते हैं, प्रति एकड़ उत्पादन कितना है, बीज दर हमें क्या रखनी है और कौन-कौन से राज्यों में इसकी बुआई कर सकते हैं, पकने की अवधि कितनी है, पैदावार कितनी होती है, सब कुछ ए टू जेड जानकारी इस वीडियो में आपको होने वाली है। तो वीडियो को पूरा वॉच करें, तभी किसान भाइयों आप एक सही और एक अच्छी जानकारी ले पाएंगे। दोस्तों, यदि आप हमारी वीडियो पर पहली बार आए हैं तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, पास वाले बेल आइकन घंटे को प्रेस कर लें ताकि अगली व इम्पोर्टेंट वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं गेहूं की तीन उन्नत किस्में। पहली उन्नत किस्म हमने किसान भाइयों ली है श्रीराम सुपर 303। ये बहुत ही अच्छी किस्म है और इसकी पकने की अवधि की बात की जाए तो यह 120 दिन के अंदर ये किस्म पककर तैयार हो जाती है। और बीज दर की बात करूं तो बीज दर हमें प्रति एकड़ हमको लगभग 40 केजी प्रति एकड़ के हिसाब से आपको इसका बीज लेना होगा। और यदि आप श्रीराम 330 वैरायटी की पछेती बुआई करते हैं तो आपको 50 केजी बीज की आवश्यकता होती है। इस किस्म में किसान भाइयों रोग बहुत कम लगते हैं। यह वैरायटी रोगों के प्रति काफ़ी संवेदनशील है। और बात कर लेते हैं कि कौन-कौन से राज्यों में आप इसकी बुआई कर सकते हैं, तो आप पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, गुजरात, बिहार, असम और पश्चिम बंगाल आदि राज्यों में इस वैरायटी की बुआई कर सकते हैं और इस वैरायटी से आप बढ़िया उत्पादन ले सकते हैं। और इसके पौधे की ऊंचाई की बात करें तो 100 सेंटीमीटर से होती है और ना कि ज़्यादा और ना कम होने के कारण यह वैरायटी कम गिरती है। और इस वैरायटी में लगभग गेहूं के बराबर भूसा निकलता है जो पशुओं के चारे के रूप में प्रयोग किया जाता है। और बात कर लेते हैं इसके उत्पादन की, तो लगभग यह 26 से लेकर 28 कुंटल प्रति एकड़ तक हमको उत्पादन देखने को मिल जाता है, जो कि एक काफ़ी सही और एक अच्छा उत्पादन होता है। बात कर लेते हैं सिंचाई की, तो इस किस्म में 3 से 4 बार की सिंचाई होती है और इसमें आप 3 सिंचाई करेंगे तो यह आपको अच्छा उत्पादन निकाल कर दे सकती है। बुआई के समय की बात की जाए तो आप अक्टूबर माह से लेकर दिसंबर माह तक इस वैरायटी की बुआई कर सकते हैं। और बात करते हैं किसान भाइयों दूसरी किस्म की, तो करण वंदन डी वी डब्ल्यू एक सौ सतासी ये बहुत ही अच्छी और किसानों की भरोसेमंद किस्म है। ज़्यादातर किसान भाई इस किस्म की बुआई कर बढ़िया उत्पादन ले रहे हैं। और इस किस्म की पकने की अवधि की बात की जाए, यह भी लगभग 120 दिन में पककर तैयार हो जाती है। इस किस्म में रोग प्रतिरोधक क्षमता ज़्यादा होती है। इस किस्म में रोग काफ़ी कम आते हैं, जिसके कारण किसान भाइयों का उत्पादन बहुत ही बढ़िया होता है। बात करें इसके पौधे की लंबाई, वो 88 सेंटीमीटर से 90 सेंटीमीटर होती है, जो कि श्रीराम 330 से थोड़ी कम होती है, जिसके कारण आसानी से नीचे नहीं गिरती है। और इस वैरायटी में आपको एक कल्ले से लगभग आपको 10 से 12 कल्ले मिल जाएंगे और इसका पौधा अच्छी तरह से ग्रोथ करता है, पौधा लगातार हरा बना बना रहता है। इस किस्म का जो दाना होता है वो काफ़ी मोटा और चमकदार दाना होता है। इसकी जो बालियां होती हैं वो काफ़ी मोटी और गेहूं से भरी हुई बालियां होती हैं। यह गेहूं खाने में काफ़ी ज़्यादा स्वादिष्ट होता है। और किसान भाइयों बात कर लेते हैं इस वैरायटी के रोगों की, तो भूरा रतुआ, रस्ट, झुलसा रोग इस इस वैरायटी में बिल्कुल नहीं लगते हैं। और बात कर लेते हैं इसके उत्पादन की, तो इसका एवरेज उत्पादन हमको 26 से 28 कुंटल प्रति एकड़ उत्पादन देखने को मिल जाता है। ये दोनों ही किस्में किसान भाइयों लगभग सेम उत्पादन निकाल कर देती हैं, जो कि किसान भाइयों के लिए बढ़िया उत्पादन होता है। और बात करें इस किस्म की बुआई की, तो आप पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, बिहार, राजस्थान आदि राज्यों में इस वैरायटी की बुआई कर सकते हैं और इससे आप एक बढ़िया और शानदार उत्पादन निकाल सकते हैं। अगली और अंतिम वैरायटी की बात करें तो किसान भाइयों आप अपने खेत में करण नरेंद्र डी वी डब्ल्यू दो सौ बाईस वैरायटी की बुआई कर सकते हैं। बीज की मात्रा की बात करूं तो आप 40 से लेकर 45 केजी प्रति एकड़ हमको बीज की आवश्यकता होती है। और पकने की अवधि की बात करूं तो 120 दिन से लेकर 140 दिन के अंदर यह वैरायटी पककर तैयार हो जाती है। और इसकी बुआई की बात की जाए तो 30 अक्टूबर से लेकर 10 दिसंबर तक आप इस वैरायटी की बुआई कर सकते हैं। और बात करें सिंचाई की, तो अन्य किस्मों के बदले इसमें एक सिंचाई ज़्यादा करनी पड़ती है, लगभग 3 से लेकर 4 सिंचाइयाँ इस वैरायटी के अंदर आपको करनी पड़ती हैं। और इसकी जो बालियां होती हैं वो लंबी और अधिक दानों वाली होती हैं, जिसके कारण इसका उत्पादन है वो हमें अन्य किस्मों के बदले इससे ज़्यादा प्राप्त होता है। लगभग इस वैरायटी से 30 से 35 कुंटल प्रति एकड़ उत्पादन इस वैरायटी से देखने को मिल जाता है। बीमारियों की किसान भाइयों बात की जाए तो इस वैरायटी में काफ़ी कम बीमारी लगती है। और बात कर लेते हैं कि इस वैरायटी को आप कहां कहां पर बुआई कर सकते हैं, तो आप पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, गुजरात, बिहार, असम, पश्चिम बंगाल आदि राज्यों में इसकी बुआई कर सकते हैं। इन तीनों किस्मों से किसान भाइयों आप अच्छा उत्पादन निकाल सकते हैं। तीनों किस्मों के बारे में किसान भाइयों ए टू जेड जानकारी दे दी है। किसान भाइयों जल्दी हमारी मुलाकात अन्य वीडियो में होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय जवान जय किसान।